बात करने के लिए लॉग इन करें www.astrotak.com जिन लोगों का जन दिन 25 जनवरी को है उन्हें हम सब की तरफ से जन दिन के हार्दिक शुप कामनाएं आने वाले वर्ष में आपके करियर की तमाम समस्याएं हल होंगी दूर होंगी धन और कर्ज की स्थिती में आपके सुधार होगा स्वास्थ पर अभी भी ध्यान बनाए रखियेगा और अगर आप अविवाहित हैं तो आपकी शादी इस साल हो सकती है क्या करेंगे पूरे साल भर भगवान शिव की अगर आप उपासना करें तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा आज के महा उपाय में हम बताते हैं कि अगर आपको बार बार नजर लग जाती हो बहुत साल लुक कहते हैं कि मुझे नजर लग गए में बिमार पढ़ गया बिमार पढ़ गई तो अगर आपको बार बार नजर लगती हो तो क्या करेंगे अपनी लंबाई के बराबर एक काला रेशम का या सूती धागा नाप लीजिएगा और इसको अपनी कलाई में पहन लीजिएगा किसी भी दिन शाम को अगर आप पुरुष हैं तो दाहिनी कलाई में महिला हैं तो बाई कलाई में इसको बढ़वा लीजिएगा पहला काव चंदन की सुगंद नियमित रूप से प्रियोग करिएगा और इस कलावे को 6-6 महिने पे बदलते रहिएगा आपको नजर लगने की संभावना पूरी तरह से शूने हो जाएगी देखिए जिन लोगों को बेवज़ तनाव होता है बेवज़ का टेंचन पालते हैं बेवज़़ की चिंता रहती है ऐसे लोगों को सलाह ले करके एक मून स्टोन यानि चंदरकांत मडी इसको हिंदी में चंदरकांत मडी कहते हैं और अंग्रेजी में मून स्टोन कहते हैं ये पहनना चाहिए चान्दी की अंगूठी में दाहिने हाथ की सबसे छोटी उंगली में शुक्ल पक्ष के सोमवार की रात को मून इस्टोन अगर आप लगातार पहने तो इससे आपकी बेवज़ा की चंताएं बेवज़ा के तनाव निश्चित रूप से दूर हो जाएंगे झाल झाल झाल